हेलो स्टूरेंट्स स्वागत है आप लोग का आपके अपने चैनल केमस्टी टैम पे और मैं राग्यस कुमार आपका केमस्टी ठीचर तो आज का जो हमारा टॉपिक है वह सॉलूशन बिलियन जो की बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट टॉपिक है यह जो अभी एक्जाम जो आ कर दिया गया है और उसके बाद जो भी जो टॉपिक बचे हैं उसमें भी 7 मार्स का जो कि पहले 5 यह 4 मार्क्स का आता था इस बार जो है 7 मार्स का चैप्टर है ठीक है तो इसमें जो हम रिविजन क्या करेंगे मैं बताता हूं तो नहीं पढ़ा रहा रहा है क्योंगी थियो टॉपिकों पर नुमेरकल आएगा उन टॉपिक के लिए मैंने जो है आप फॉर्मुले लिख दी है उन फॉर्मुलो को आप याद कर लीजिए और नेक्स्ट लेक्चर में जो है हम लोग जितने भी नुमेरकल होंगे उन नुमेरकल को कर लेंगे ठीक है तो जैसे इसमें एक मुल रता और याद करें लिए परिवासा अपने आप याद करते ही ठीक है तो इसकी च्याहे करते हैं संख्या जिए एक बिलेय के मुल होंगे उसी को कहते हैं कहते हैं कि कहते हैं करते हैं एक लिटर में उपस्थित को इस तरीक आपको आपको यह करते हैं बिलया के मौलों की संख्या आइतल ली एक तो इसको आप भो सकते हैं तो मोलर्ता निकालने के लिए इस पेसल फॉर्मुला है अगर किसी कोस्चन में घनत दिया हो तो आप क्या करते हैं उसके लिए फॉर्मुला हमने डारेक्ट लिए दिया है इन्टू परसेंटेज भारानुसार बटे अनुभार, से मुलुहार निकालने के माल लिजी किसी कोस्चन में घनत दिया हो और परसेंटेज दे दिया हो और आप से पुछे तो बहां पर डारेक्ट ये फॉर्मुला लगां एक हैंक तो यह तो ही वह गया उसके बाद चैनल है क्या था एक लीटर हैतने में उपस्तित दोड वाक ऐगए क्या मुललतां थी откры जी दो हो गए उसके बाद जो है थाड़ है नॉर्मलता इन पर जाला नहीं आता है वो आगे वाले फॉर्मिलों से आता है लेकिन फिर भी हम कर ले रहे हैं बाइचांस ऑब्जेक्टिव में या फिर एक आद नमबर में जो है वनमार्क कूछ लेते हैं तो उसके लिए हमें आ संख्या क्या होती है इसके लिए आपको नेक्ट लेक्टर देखना पड़ेगा उसके बाद नेक्स्ट जो है फॉर्मला आपको याद करना है परास्रण अदाब से रिलेटेड जो आंकिक पिर्शन आएंगे जो नुमेरकल आते हैं बहुत ज्यादा इंपोर्टेट है सूप आपकी बुक्स में यह वाला फॉर्मला भी दिया होगा जो एस आर क्या है गैस कॉंस्टेंट और एस जो है वो बिलियन कॉंस्टेंट है फिर इसको जो हम जानते हैं बरावर क्या होता है यानि ग्राम में भार बटे अडू भार तो मैंने इस एन की जगह जो है डबलू यहां पर प्रासन अदाब है बिजो है आइतन है डबलू जो है घृण में भार दिया होगा अधिया गड़ा देंगे आपको जो है कल्विन में उसको करवाट करना होगा 273 एड करके कल्कुलेट करेंगे तो परसंटेज में दोचीजे तक भी होता है तो मैं आपको बताऊंगो कैसे दो चीजे होती है ठीक तो एक आपको यह फर्मला याद करना उसके बाद जो है मोलर उन्ययन इस्थरांग निकालने को आता है मोलर या फिर मोलल तो आपने कुछ टॉपिक पढ़ाऊगा थेओरी तो पढ़ाने रहा हूं नुमे पढ़ाने के लिए फार्मला होता है जिससे हम अड़ोभार निकालने के लिए फार्मला किसी कुछ्टन में तो उसके लिए क्या होता है अगर आपको डिरेक्ट फॉर्मला याद करना है हंड्रेट इंटू के वी के जो है आप मोलर उन्ययन इस्थरांग है इस्मॉल क्या क 5000 ट्रेक्ट में पहले सी ट्रेक्ट से यहीं चोटा डवलु क deve burned एफ कि मातरा कम होती है अट अ bitcoin में में सा हुता आयगी 살ब कप जादा बना अ जयर्यो चोटा overwhelming जब उमेर करेंके नेच्ट में आजे तो आपको सब समझत कहां पर क्या है किस का मेनिक क्या है यह तो Moler Undian Strång की बात है लेकिन Molar Undian Strång की जगह अगर आप से Molal पूछ लिया εν हानी तोटली वाली पूछ ले Moler Undian Strong उसकेस में कुछ कश नहीं करना जहां केभी हैं वहारedd के हिमांग के अबनमन में भी सेम होगा बस जहां पर के भी है क्यों कि freezing point होता तो यहां B का मतलब क्या है boiling point यानि कोथनांक का और जहां पर freezing point होगा बहां पर F सब कुछ सेम होगा बस जहां B है वहां F आ तो अगर आप लोगों ने इतने फॉर्मॉला याद कर ली इस चैप्टर में तो यह पूरा चैप्टर साथ नम्मर का है तो देखिए तो इसमें ज्यादा इंपॉर्डट नहीं है तो जितने कोस्टन होंगे कुछ किनि मेरखव ने औरव नुमेरिकल किने हाँगा क्योंकि लिफार्ट 10 पर में में चैप्टर में ज्यादा है जब फिरी नहीं है तो आने की चांस क्या है नोमेरिकल 2007 पर्सेंट शेप्टर से जरूर आएक ब्ले Bud disaster कर Hai कि आ है कि आज थी अब मार्ण नम्मर्ट जो हैं जरूर आएंगे तो इसमें कौन-कौन सबसे बार चेप्टर तो करना है आप लोग को तो solution मुझे लगता है उनमें से सबसे best है solution की जो numerical है बहुत आसान है जब हम कल करेंगे तो आप देखना कितने आसान question है हम trick से करा देंगे जैसे इसकी trick बताई कि छोटा w छोटा one बड़ा w बड़ा one इस तरीके से सारे question परसेंटेज वाले जितने भी question आते हैं परसेंटेज में दो चीज़े चुपी रहती है पहले से और लेड़ी आपको पता है परसेंटेज में डबलू और आयतन दोनों चुपा हुआ रहता है अब जो बच्चा परसेंटेज दे के घवरा आ गया तो समझे question नहीं कर पाएगा पास time नहीं है अगर हम पूरा chapter पढ़ेंगे तो हो सकता है कि हम कुछ भी एक chapter भी ढंग से ना कर पाए तो मैं कुछ topic जो important है बोड के exam के लिए कुँकि आपको exam की date final आ गई है आठ महीं से जो आपका exam start है तो 8 महीं के हिसाप से अगर हम slayvers करने बैठ गए तो slayvers का तो कु comment box में बता सकते हैं मैं उस topic पे जो है video 10-15 मिनिट की है जितना भी होगा उतना हम बना सकते उसको बीडियो बनाएंगे और आप लोग जो है उसको देखें ठीक है तो आज के लिए इतना काफी है मैं numerical numerical कराता हूं next lecture में जो हम numerical करेंगे आज के लिए यह आप formula आपको याद ह नहीं दे रहा है यह जो है academic exam है और academic exam में जो question आता वो इतना tricky नहीं आता है कि बहुत ज़्यादा गुमा के question देंगे question ऐसे आते हैं कि direct formula लगाई और answer आ जाएगा मतलब formula based question आने हर chapter से यह है अगर आपका formula याद है तो direct formula लगा के question को attempt कर सकते हैं लेकिन अगर completion में आए तो completion में तो बहुत ज़्यादा घुमा देता है मतलब कहीं से कुछ पूछ लेगा तो इतना detail में नहीं पढ़ आया ठीक है तो आज के लिए काफी इतना बागी जो है next lecture में मिलेंगे इसी के numerical के साथ अगर आप लोग को video समझ में आई हो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों को सा पर आप चैनल पर नए हैं बागी जो है थैंक्स फूर वाचिंग मिलते हैं नेक्स टेक्टर में